नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel kamal hai yaar में। मैं पीएमडीएनए सिंह आज भारत और Nepal के बीच दो बड़ी खबरें लेकर आया हूं। तो क्या है पूरी खबर यहां पे जानेंगे हम। जैसा कि दोस्तों भारत Nepal सीमा विवाद के बाद Nepal यहां पे पूरा स्ट्रिक हो चुका था और उसके अकॉर्डिंग उन्होंने BOP बनाने की सोची, यानी कि सीमा सुरक्षा बढ़ाने की सोची। तो उस पे एक न्यूज आ रही है और इसके अलावा एक Nepal के नाम नया रिकॉर्ड भी हुआ है। तो वो दोनों खबरें हम जानेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको अगला अपडेट भी सबसे पहले मिल सके। सबसे पहले हम दोस्तों बात करते हैं कि आज से छह महीने पहले Nepal ने एक नया नक्शा जारी किया जिसमें उन्होंने लिम्पियाधुरा, लिपुलेख और kalapani को अपने जमीन को बताकर अपने मैप में शामिल कर लिया और उसके बाद यहां पे विवाद आग उबलने लगा और इसी विवाद के चलते Nepal ने यहां पे सीमा सुरक्षा बढ़ाते हुए सीमा पर BOP बनाने का एक निर्णय लिया और वो BOP अभी उनका कार्य है वो शुरू हो चुका है। इससे पहले भी यहां पे बयालीस BOP बन चुकी थी, लेकिन अभी यहां पे नई नया कार्यभार शुरू हो चुका है और ये BOP बनना शुरू भी हो गई है। जी हां दोस्तों, पहली न्यूज ये थी और दूसरी न्यूज ये है दोस्तों कि यहां पे एक बाघ, Nepal में एक बाघ मिला है जो कि हाईएस्ट ऊंचाई पर मिला है, यानी कि इकतीस सौ पैंसठ मीटर हाइट पर यह बाघ मिला है। तो ये यहां पे Nepal के नाम एक रिकॉर्ड हो गया। अब आप ये कहेंगे कि इसमें क्या रिकॉर्ड है, तो यहां पे मैं आपको बता दूं कि बाघ होते हैं वो इतनी हाइट पर ज्यादातर नहीं जाते और कहीं-कहीं ही देखने को मिलते हैं, यानी कि सबसे ऊंची हाइट पर यह बाघ मिला है Nepal के अकॉर्डिंग और Nepal के नाम ये नया रिकॉर्ड बना है और पूर्वी Nepal के Ilam जिले में ये बाघ मिला है। इसके पीछे साइंटिफिक रीजन है वो भी हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि सबसे ऊपर हाइट पर यहां पे भूटान में बाघ मिला था दो हज़ार अठारह में, जो, जो कि चार हजार अड़तीस मीटर ऊंचा मिला था, यानी कि चार हजार अड़तीस मीटर ऊंचा यहां पर बाघ दिखाई दिया था, जिसे एक बड़ी बिल्ली के रूप में कहा गया था। और यही बात यहां पे Nepal में हो रही है, इसे भी बड़ी बिल्ली के रूप में देखा जा रहा है। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि बाघ अधिकतर यहां पे नीचे रहते हैं, लेकिन उनके ऊपर जाने का कारण यह है कि यहां पे ग्लोबिंग वार्मर वार्मिंग है वो ज्यादा हो रही है और ग्लोबिंग वार्मिंग के कारण ये नीचे नहीं रह पा रहे, ये ऊपर जाने की सोच रहे हैं। और उसके कारण दूसरा रीजन, साइंटिफिक रीजन ये भी बताया जा रहा है दोस्तों कि ये एक मांसाहारी जीव है और इन्हें यहाँ पे जंगलों में रहना पसंद है। जैसा कि जंगल खत्म होते जा रहे हैं उसी प्रकार से बाघ भी अपने जगह छोड़कर निकलते जा रहे हैं और उन्हें पहाड़ों में जाकर, ऊंचाइयों पर जाकर रहना पड़ रहा है। मैं आपको एक आंकड़ा बता दूं दोस्तों कि Nepal में मात्र एक सौ में बाघ रहे हैं और जबकि भारत में 2226 ही बाघ बचे हैं। तो जी हाँ दोस्तों, ऐसा भी कह सकते हैं कि आने वाले समय में बाघों को बहुत ज़्यादा खतरा है। अगर प्रजाति लुप्त होती है तो इंसान को भी बहुत ज़्यादा खतरा है, क्योंकि जिस प्रकार से यहाँ पे जानवर रिलेट करते हैं मानव को, मानव जाति के लिए, यानी कि मानव जाति और जानवर दोनों आपस में रिलेट करते हैं, तभी यहाँ पे जीवन संभव है दोस्तों। और अगर इस प्रकार से यहाँ पे जानवर कम होते रहे तो आने वाले दिनों में यहाँ पे मानव का जीवित रहना भी बहुत यहाँ पे मुश्किल में पड़ जाएगा। तो बात यहाँ पे ये थी दोस्तों कि एक तो रिकॉर्ड बन गया तो जीके का क्वेश्चन भी बढ़ रहा है Nepal के लिए कि सबसे ऊंची हाइट पर बाघ मिला है। दूसरी बात यह भी है दोस्तों कि यहाँ पे कुछ न कुछ मानवीय गलतियां भी हो रही हैं जिसके कारण बाघों की संख्या घटती जा रही है और वो ऊंचाई वाले क्षेत्रों में जा रहे हैं, तो हमें इस पर भी ध्यान देना चाहिए दोस्तों। ये थी पूरी खबर दोस्तों दोनों की दोनों। तो अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको अगला अपडेट भी सबसे पहले मिल सके।